सो गाइस सेल का टाइम चला और कोई best smartphones under 60 के के अराउंड में आप परचेज करना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर एंड तक कंप्लीट वॉच कर लेना, क्योंकि इस वीडियो में आपको top three smartphones under 60 के के अराउंड में बताने वाला हूं और सबसे बेस्ट स्मार्टफोन्स बताऊंगा जो कि टॉप डील आपको देखने को मिल रही है इस टाइम पर। सो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, इस वीडियो को लाइक कर देना एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो प्रेस कर देना। So without wasting any more time let's get started. So guys सबसे पहले तो हम बात करते हैं हमारी लिस्ट पर आने वाला फर्स्ट नंबर का स्मार्टफोन। अगर आप आईफोन डिवाइस यूज़ करना चाहते हैं तो आईफोन 13 इस टाइम पर आपको काफ़ी बेस्ट प्राइसिंग में देखने को मिल रहा है। रेगुलर प्राइस इस स्मार्टफोन की आपको सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ देखने को मिल जाती है, बट अभी आराम से ये ऑफर में अंडर फिफ्टी थाउजेंड की रेंज का देखने को मिल रहा है। फोर्टी फाइव थाउजेंड में भी आपको ये आराम से देखने को मिल जाएगा। अगर आप ऑफर वगैरह बैंक ऑफर वगैरह लगाते हैं तो आपको फोर्टी फाइव के में भी आराम से देखने को मिल जाएगा। बट अगर आपको सिक्सटी के के अराउंड में भी देखने को मिल रहा है तो भी आपके लिए बेस्ट डील ये हो सकती है, क्योंकि इस फ़ोन की चिपसेट और साथ में इस फ़ोन के कैमरास टॉप नॉच आपको देखने को मिल जाते हैं। इस फ़ोन की फुल कंप्लीट स्पेक्स की बात कर लें सो गाइस जो इस फ़ोन की बैक देखने को मिल जाती है, फुल्ली ग्लास बॉडी देखने को मिलती है, साथ में बॉक्सी टाइप की डिजाइन देखने को मिल जाती है, काफ़ी बेस्ट लुक आपको देखने को मिल जाता है। एंड गाइस डिस्प्ले की बात कर लें, जो इस फ़ोन की आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है वो 6.1 इंचेस की एक ऑलिड रेटिना डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसकी क्वालिटी आपको टॉप नॉच देखने को मिलती है। एंड गाइज हम बात करते हैं इस फ़ोन के कैमरास की, जो कैमरास देखने को मिलते हैं वो बारह प्लस बारह एम पी के रियल कैमरास देखने को मिल जाते हैं, जिनसे आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस पर वीडियोस भी आराम से निकाल पाएंगे। साथ में फ्रंट कैमरा भी आपको ट्वेल्व एम पी का देखने को मिल जाता है। इस कैमरे से भी आप सिक्सटी एफ पी एस पर फोर के वीडियोज़ को आराम से रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो टॉप नॉच क्वालिटी आपको कैमरास की देखने को मिल जाती है। जैसे कि आपको बताइए कि आईफोन्स के कैमराज आपको काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिल जाते हैं। एंड गाइज हम बात करते हैं इस फोन के प्रोसेसर की, तो जैसे कि आपको पता ही है कि इस पर आपको मिलता है एप्पल का ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट, जिसकी परफॉर्मेंस आपको टॉप नॉच देखने को मिल जाती है। परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी ज़्यादा बेस्ट डिवाइस आपके लिए हो सकता है। एंड गाइज हम बात करते हैं इस फोन के बैटरी की, जो इस फोन की आपको बैटरी देखने को मिलती है वो आपको बत्तीस सौ चालीस एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है। साथ में चार्ज करने के लिए आपको ट्वेंटी थ्री वाट का फास्ट चार्ज का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। एंड गाइज वन ट्वेंटी एट वाला वेरिएंट जो आपको देखने को मिल रहा है अभी रेट पर जो भी प्राइस आपको देखने को मिल रही है वो आपको अंडर फिफ्टी के के अराउंड में भी देखने को मिल रही है। बट आराम से इस स्मार्टफोन को आप अंडर सिक्सटी के में भी परचेज कर पाएंगे, काफ़ी ज़्यादा ऑफर्स आपके चलते रहते हैं। तो इस स्मार्टफोन को आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा बेस्ट डील आपके लिए हो सकती है। नेक्स्ट स्मार्टफोन की बात करें जो कि सैमसंग की तरफ से देखने को मिलता है, Samsung Galaxy S twenty two plus smartphone. ये स्मार्टफोन भी काफ़ी ज़्यादा best value for money smartphone आपको देखने को मिल जाता है। इस स्मार्टफोन की जो प्राइसिंग आपको देखने को मिलती थी वो वन लाख के अबाव आपको देखने को मिलती थी, बट इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग अभी ऑफर्स में देखने को मिल रही है, आपको अंडर सिक्सटी के में आराम से देखने को मिल जाएगा अगर आप बैंक ऑफर्स वगैरह लगाते हैं। इस फोन की कंप्लीट स्पेक्स की बात करें, जो इस फोन की डिजाइनिंग देखने को मिलती है वो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिल जाती है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। एंड गाइस हम बात करते हैं इस फोन की डिस्प्ले की, जो इस फोन की आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है वो आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की एक बड़ी सी डिस्प्ले आती है, जो कि फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ में डायनेमिक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि one twenty hertz refresh rate के साथ में आपको देखने को मिलती है।
इस डिस्प्ले पर आपको एच डी आर टेन का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। एंड गाइस कैमरास की बात कर लें, जो इस फोन के कैमरास भी आपको देखने को मिलते हैं वो भी आपको टॉप नॉच देखने को मिलते हैं, जो कि प्राइमरी कैमरा सेंसर देखने को मिलता है वो आपको फिफ्टी एम पी का देखने को मिल जाता है। सेकेंडरी कैमरा आपको टेन एम पी का देखने को मिलता है एंड ट्वेल्व एम पी का एक लास्ट कैमरा भी आपको देखने को मिल जाता है। तो ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। इस कैमरे से आप एट के ट्वेंटी फोर एफ पी एस पर हाईएस्ट वीडियो रिकॉर्डिंग भी आप कर पाते हैं। साथ में फोर के सिक्सटी एफ पी एस का भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है और मिनिमम जितने भी ऑप्शन होते हैं वो आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ में इस फ्रंट कैमरे की बात कर लें तो टेन एम पी का देखने को मिल जाता है, जिससे आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस पर वीडियोज़ आराम से निकाल पाएंगे। साथ में इस बैटरी की बात करें, जो इस फोन की आपको बैटरी देखने को मिलती है वो आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। 45 वाट का आपको फास्ट चार्ज का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। साथ में इस प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का एट जेन वन का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जिसकी स्पीड आपको टॉप नॉच देखने को मिल जाती है। परफॉर्मेंस आपको टॉप नॉच इस स्मार्टफोन की देखने को मिल जाएगी। एंड गाइस हम बात करते हैं इस फोन के रैम रेट की, जो बेस्ट ब्रांड आता है वो एट वन ट्वेंटी एट के साथ में देखने को मिलता है, जिसकी प्राइसिंग आपको ऑफर्स लगाते हैं तो आपको सिक्सटी के के अराउंड में पड़ जाती है। वैसे रेगुलर प्राइसिंग आपको अभी सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड में देखने को मिल रही है, बट बैंक ऑफर्स लगाते हैं तो आपको साठ हज़ार के अराउंड में आपको आराम से देखने को मिल जाती है। एंड गाइस नेक्स्ट स्मार्टफोन की बात करें जो कि आपको आईक्यू की तरफ से देखने को मिलता है, iQOO nine pro five G smartphone. ये स्मार्टफोन भी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाता है, एक गेमिंग सेंटर के स्मार्टफोन आपको देखने को मिलता है। इस फोन की कंप्लीट स्पेक्स की बात करें, जो इस फोन की आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है वो आपको 6.78 इंचेस की फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ में AMOLED one twenty hertz refresh rate के साथ में एच डी आर टेन का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो डिस्प्ले आपको टॉप नॉच देखने को मिल जाती है और साथ में आपको पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलती है। साथ में गाइस कैमरास की बात करें, जो इस फोन के आपको कैमरास देखने को मिलते हैं वो 50 प्लस 16 प्लस 50 मेगापिक्सल के आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। हाईएस्ट जो वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है वो एट के थर्टी एफ पी एस पर आप वीडियोस को आराम से निकाल पाते हैं। साथ में डुअल एल ई डी फ्लैश भी आपको कैमरास पर देखने को मिल जाती है। साथ में इस फ्रंट कैमरे की बात करें तो सिक्सटीन एम पी का फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिलता है। इस कैमरे से आप टेन एटी पी पर थर्टी एफ पी एस पर वीडियोज़ आराम से निकाल पाएंगे। साथ में इस बैटरी की बात करें, जो इस फोन की आपको बैटरी देखने को मिलती है वो सैंतालीस सौ एम एच की बैटरी आती है। साथ में वन ट्वेंटी वाट का आपको फास्ट चार्ज का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा खास बना देता है इस स्मार्टफोन को। साथ में इस प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का एट जेन वन का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जिसकी स्पीड आपको टॉप नॉच देखने को मिल जाती है। एंड गाइस हम बात करते हैं इस फोन के रैम रेट की, जिस फोन का आपको बेस्ट फ्रंट देखने को मिलता है वो आपको देखने को मिलता है eight two fifty six G B के साथ में, जो कि काफ़ी हायर रैम ब्रांड है। और साथ में गाइस इसकी प्राइसिंग जो आपको देखने को मिलती है, ऑफर्स लगाते हैं तो आपको पचास हज़ार की कैटेगरी पर आराम से देखने को मिल जाएगा। रेगुलर प्राइसिंग आपको संतानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़ देखने को मिल जाती है। तो बेस्ट प्राइस सेगमेंट का स्मार्टफोन आपको ये भी देखने को मिल जाता है। अगर आप सैमसंग के ब्रांड वैल्यू के साथ में लेना चाहते हैं तो सैमसंग का परचेस कर सकते हैं। तो गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए तो आप आईक्यू का स्मार्टफोन परचेस कर सकते हैं, बट आपको आईफोन डिवाइस चाहिए तो आईफोन आप थर्टीन परचेस कर सकते हैं।
सो गाइस जितने कुछ top three smartphones under sixty K के अराउंड में देखने को मिल जाते हैं, इनमें से आप कोई भी स्मार्टफोन परचेज कर सकते हैं, सभी आपको बेस्ट देखने को मिल जाते हैं। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और सभी की बाइंग लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप जाकर सिंपल से बाय कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो प्रेस करना। Thanks for watching guys.